हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप OPTIONS TRADING के लिए स्टॉक का सिलेक्शन कर सकते हैं। इस रिगार्डिंग बहुत सारे लोगों के क्वेरीज आ रहे थे कि सर OPTIONS TRADING में हम स्टॉक का सिलेक्शन कैसे करेंगे, वो आप मुझे बताइए। तो इस वीडियो में आपको वही चीज़ डिटेल से बताने जा रहा हूं कि आप जो OPTIONS TRADING करते हैं उसके लिए स्टॉक का सिलेक्शन कैसे करेंगे, क्या-क्या क्राइटेरिया होना चाहिए। सो लेट्स स्टार्ट। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या देखना है, स्टॉक सिलेक्शन के लिए हमें देखना होगा कि वैसे स्टॉक को सिलेक्ट करना होगा जहाँ पे क्या देखने को मिले, जहाँ पे हमें लिक्विडिटी देखने को मिले। अब हम लिक्विडिटी वाला स्टॉक कहाँ से सिलेक्ट करेंगे, ये आप लोगों के मन में डाउट आ रहा होगा। तो उसके लिए हम दूसरा पॉइंट से वो डाउट क्लियर कर देते हैं कि आपको यहाँ पे निफ्टी 50 वाला स्टॉक सिलेक्ट करना या नहीं तो निफ्टी 100, निफ्टी 100 से बाहर नहीं जाना है। और अगर आप निफ्टी 100 वाला स्टॉक्स पिक करते हैं तो वहां पे ऑटोमेटिकली आपको लिक्विडिटी देखने को मिलेगा। तो आपको स्टॉक सिलेक्शन से पहले ये चीज़ ध्यान रखना है कि हमें क्या फाइंड करना, लिक्विडिटी। उसके लिए हमें कहाँ पे जाना पड़ेगा, निफ्टी 100 में से स्टॉक का सिलेक्शन करना है, नहीं तो आप निफ्टी 50 से भी कर सकते हैं, वो और बेहतरीन होगा आपके लिए। तो पहला पॉइंट क्लियर हो गया। अब हम दूसरे पॉइंट पे आते हैं कि हमारा स्ट्रेटजी क्या है, कैसे हम स्टॉक का सिलेक्शन करेंगे। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा मैनुअली मेहनत करना पड़ेगा क्योंकि इसके लिए स्क्रीनर अवेलेबल नहीं है, मैनुअली आपको स्टॉक्स को चेक करना पड़ेगा। अब यहाँ पे जो हम स्टॉक सिलेक्शन का एक हम क्राइटेरिया फाइंड किया है और एक स्ट्रेटजी यूज कर रहे हैं, उस स्ट्रेटजी का नाम है इनसाइड बार कैंडल। हम इसी को फॉलो करते हुए क्या फाइंड करेंगे, ऑप्शंस के लिए स्टॉक्स फाइंड करेंगे जिसमें हम ट्रेड ले सकते हैं, और कब ट्रेड लेंगे वो हम ये फाइंड करेंगे इनसाइड बार कैंडल के जरिए। अब इनसाइड बार कैंडल क्या है, ये आपका दो कैंडल्स का पैटर्न है, यानी यहाँ पे दो कैंडल्स मिलके इस पैटर्न का फॉर्मेशन करता है, और यही पैटर्न हमें बताएगा कि कब हमें बाई साइड की तरफ जाना और कब हमें सेल साइड की तरफ जाना है। और इस पैटर्न का फॉर्मेशन जहां पे भी होगा हम उसी स्टॉक्स में ट्रेड करेंगे, अदरवाइज वहां पे हम ट्रेड नहीं करेंगे। तो सबसे पहले निफ्टी 100 वाला स्टॉक्स पिक करना, फिर देखना है कि जो स्टॉक्स हमने सेलेक्ट किया उसमें इनसाइड बार कैंडल का फॉर्मेशन हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर हो रहा है तो हम उसमें ट्रेड ले सकते हैं, नहीं हो रहा तो हम ट्रेड नहीं लेंगे, स्टॉक्स को वहीं पे हम ड्रॉप करेंगे। अब इनसाइड बार कैंडल क्या वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे दो कैंडल होता है। सबसे पहला आपका एक बिग कैंडल होता है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रेड कैंडल आपका एक बिग कैंडल है। उसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा कैंडल का फॉर्मेशन होता है जो कि रेड ग्रीन किसी भी कलर का हो सकता है, जिसको हम लोग बेबी कैंडल बोलते हैं। एक बिग कैंडल और एक स्मॉल कैंडल जिसका बॉडी पूरा का पूरा इसके बॉडी के अंदर होना चाहिए, यानी जो बिग कैंडल है उसका जो भी बॉडी है उसके अंदर ये होना चाहिए।
तो जाके ये परफेक्ट आपका क्या बनता है, इनसाइड बार कैंडल। जैसा कि यहाँ पे ये दोनों कैंडल मिलके इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। अब यहाँ पे दो कैंडल है, जो बिग वाला कैंडल है उसको हम लोग बोलते हैं मदर कैंडल, और ये छोटा वाला जो कैंडल है उसको हम लोग बोलते हैं बेबी कैंडल। इसका नाम याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, और हम इन्हीं दोनों कैंडल्स के बेसिस पे ट्रेडिंग डिसीजंस लेंगे, इसलिए इसको ध्यान रखना पड़ेगा। अब देखिए, अब हमें ट्रेडिंग डिसीजंस के लिए क्या करना है, जो बेबी कैंडल है इसके हाई को और लो को मार्क कर दीजिए। यही हमें बताएगा कब बाई साइड की तरफ जाना, कब सेल साइड की तरफ जाना। मदर कैंडल का इसके बाद कोई काम नहीं है, पैटर्न फॉर्मेशन होने के बाद मदर कैंडल का कोई काम नहीं है। अब उसके बाद अगर प्राइस बेबी कैंडल के हाई को ब्रेक करके ऊपर निकला तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस हम ले सकते हैं। स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाएंगे, तो स्टॉप लॉस की अगर हम बात करें, ये जो बेबी कैंडल का लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा क्या काम करेगा, एसएल के रूप में काम करेगा। तो एसएल भी काफी छोटा सा है, यानी यहाँ पे जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो भी काफी हद तक आपके फेवर में ही जाएगा। छोटा सा स्टॉप लॉस रहेगा और यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री आसानी से ले सकते हैं। फर्स्ट टारगेट प्राइस की बात करें, देख सकते हैं प्रीवियस स्विंग हाई ये है, ये हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस बन जाएगा। उसके बाद आप चाहो तो यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी इस्तेमाल करते हुए मैक्सिमम प्रॉफिट डिराइव कर सकते हो। तो यहाँ पे आप आसानी से बीटीएसटी में ट्रेडिंग कर सकते हैं, स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं, या फिर वीकली ऑप्शंस में भी आप चाहो तो यहाँ पे ट्रेड ले सकते हो। यहाँ पे हम डेली चार्ट यूज करें इसलिए इसके बेसिस पे इंट्राडे ट्रेडिंग नहीं किया जा सकता। बाकी इसके अलावा जो भी ट्रेडिंग सेटअप तैयार करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे तैयार कर सकते हैं। तो पहला चीज हो गया। दूसरा, अब यहाँ पे कभी-कभी आपके लिए ट्रैप बिछाया जाता है, उस ट्रैप को आप कैसे फिल्टर कर सकते हैं वो भी मैं बताने जा रहा हूँ, और कब हमें इनसाइड बार जो पैटर्न है उसको फॉलो नहीं करना, उसके लिए आप प्रीवियस एग्जाम्पल पे आ जाइए। यहाँ पे भी देख सकते हैं एक आपका बिग रेड कैंडल है, उसके अंदर छोटा सा आपका ग्रीन कैंडल दिख रहा है, लेकिन अब इस वाले कैंडल को देखिए, ये आपका बेबी कैंडल है और ये भी बेबी कैंडल है, दोनों के साइज में बहुत ज़्यादा अंतर है, लगभग दो से तीन गुना ज़्यादा का अंतर है। तो ये आपका परफेक्ट बेबी कैंडल नहीं है, तो इसलिए क्या करेंगे, इस पैटर्न को हम फॉलो नहीं करेंगे, ये हमारा इनसाइड बार पैटर्न नहीं है। तो जब बेबी कैंडल का साइज बिग हो जाए तो वो आपका परफेक्ट इनसाइड बार पैटर्न नहीं बनता है, फिर हम वहां पे उसको फॉलो नहीं करेंगे। ये चीज आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा। तो ये चीज क्लियर हो गया। अब यहाँ पे एक और एग्जांपल बताता हूँ, और यहाँ पे अगर आप बाई साइड की तरफ पोजीशंस लेते हैं, मैं लेवल्स भी बता देता हूँ कितना पॉइंट का प्रॉफिट होता है, लगभग मेरा होता है 850 के करीब, और यहाँ से प्राइस आपका ऑल द वे 920 से ऊपर गया, 920 छोड़ दीजिए, सिर्फ अगर हम 900 के लेवल पे ही प्रॉफिट लेते हैं तो यहाँ पे मुझे मिलता है 50 पॉइंट का प्रॉफिट। 50 पॉइंट का प्रॉफिट दैट मीन्स तो कितना परसेंट हो गया, लगभग आपका फोर टू फाइव परसेंट के करीब यहाँ पे मुझे प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है आसानी से। और वो भी कितने ट्रेडिंग सेशन मिला है, one two three four five trading sessions में मुझे लगभग चार से पाँच परसेंट का प्रॉफिट आसानी से मिल गया। तो इसके बेसिस पे अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं वहाँ भी प्रॉफिट मिल जाएगा और फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं वहाँ भी प्रॉफिट मिल जाएगा। ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कैसे करेंगे, अब यहाँ पे भी बहुत सारे लोगों को डाउट या कंफ्यूजन होता है। सिंपल सा है, देखिए हमें बाई कब करना, इस लेवल के ऊपर यानी लगभग 850 के ऊपर जैसे ही प्राइस निकलेगा यहाँ पे हम बाई करेंगे। तो यहाँ पे आप चाहो तो 840 का कॉल ऑप्शंस या नहीं तो 860 का कॉल ऑप्शंस या नहीं तो 850, अगर जो भी स्ट्राइक प्राइस है इन तीनों में से इसका कॉल ऑप्शंस आप यहाँ पे आसानी से बाई कर सकते हो। आपको यहाँ पे क्या करना, प्रेफर करना है कि हम आईटीएम बाई करें। अगर आपके पास सफिशिएंट फंड नहीं है तो यहाँ पे आप एटीएम पे भी जा सकते हैं, यानी एट द मनी भी बाई कर सकते हैं, लेकिन ओटीएम पे नहीं जाना, आउट ऑफ द मनी पे भूल से भी नहीं जाना, उतना फंड नहीं है तो आप ट्रेड मत कीजिए। लेकिन जब भी ट्रेड करना इन द मनी या फिर at the money call options या फिर पुट ऑप्शंस को बाइंग करना प्रेफर करना है। तो ऑप्शंस में स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कैसे करना इस ट्रेड सेटअप के बेसिस पे, वो भी यहाँ पे आपको जो डाउट है वो क्लियर हो गया होगा। अगर अभी भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे और ज़्यादा क्लियरिटी के साथ आपको रिस्पॉन्स मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे मैं मल्टीपल एग्जांपल बताता हूँ ताकि इसको लेके जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, हमें कैंडल के कलर से कोई मतलब नहीं है, ये चाहे ग्रीन बने या फिर रेड बने या दोनों रेड या फिर दोनों ग्रीन बन जाए, उससे हमें कोई मतलब नहीं, यानी कैंडल कलर से यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब इसके बाद प्राइस आपका वापस से नीचे आया और यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका बिग रेड कैंडल का फॉर्मेशन किया, उसके अंदर छोटा सा आपका रेड कैंडल ही बना है और उसका बॉडी काफी छोटा सा है, यानी जो बेबी कैंडल है, दूसरा आपका बेबी कैंडल है और उसके बॉडी को देखिए, बॉडी काफी छोटा सा है, यानी बेबी जैसा बॉडी है, और जो मदर कैंडल है उसका बॉडी बिग है, मेच्योर है, तो वो हमें दिखा रहा है कि आपका मदर कैंडल हो गया। तो ये आपका क्या बना, ये आपका परफेक्ट इनसाइड बार कैंडल का फॉर्मेशन किया, इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन किया है, ये दोनों कैंडल स्टिक मिलके। तो यहाँ पे भी क्या करेंगे हम, बेबी कैंडल के हाई और लो को मार्क करेंगे, ये ध्यान रखना है। ये हाई हो गया, ये लो हो गया। अब प्राइस लो को ब्रेक करके नीचे जाता तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस लेते हैं, लेकिन यहाँ पे प्राइस हाई को ब्रेक करके गया तो ये जो पॉइंट है ये मेरा एसएल बन जाएगा और प्राइस आपका ऑल द वे अपसाइड की तरफ निकला है। तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और हम जो एंट्री ले रहे हैं लगभग 730 के लेवल पे एंट्री ले रहे हैं। तो इसके बाद जो अगला साइकोलॉजिकल टारगेट बनता है वो बनता है 750। उसके बाद यहाँ पे हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करते हुए और ऊपर साइड की तरफ जा सकते हैं और यहाँ से प्राइस सिर्फ यहीं नहीं रुका है, ये आपका ऑल द वे 780 के लेवल तक गया है। तो अगर हम यहाँ पे 750 भी लेते हैं, 20 पॉइंट भी लेते हैं, तो लगभग मुझे Three percent to four percent का प्रॉफिट यहाँ पे आसानी से मिल गया। और स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन भी आपको यहाँ पे इन द मनी या फिर स्लाइटली एटीएम पे ही करना है। जैसे हम यहाँ पे बाई कब कर रहे हैं, सेवन थर्टी पे कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप चाहो तो सेवन हंड्रेड का कॉल ऑप्शंस बाई कर सकते हो, या नहीं तो सेवन टेन या फिर सेवन ट्वेंटी, ये सारा कॉल ऑप्शंस बाई कर सकते हो। हमेशा आपके पास तीन ऑप्शंस रहेगा स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन के लिए। जितना फंड आपके पास है अपने फंड को देखते हुए इसमें से जो भी सूटेबल स्ट्राइक प्राइस लगता है उस स्ट्राइक प्राइस में आप ट्रेडिंग सेटअप तैयार कर सकते हैं, ऑप्शंस में ट्रेड ले सकते हैं। तो यहाँ पे आपको और सारा एग्जांपल बताता हूँ। देखिए अब यहाँ पे हम आ गए बजाज फिनसर्व के डेली चार्ट पे। यहाँ पे हमने जो भी एग्जांपल लिया डेली चार्ट में लिया, क्योंकि यहीं पे हमें सबसे ज़्यादा एक्यूरेसी लेवल देखने को मिलता है। बाकी अपने हिसाब से आप टाइम फ्रेम थोड़ा बहुत आवरली चार्ट पे भी जा सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी क्या बना, इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। ये जो ग्रीन वाला है ये आपका मदर कैंडल है और ये रेड वाला है ये आपका बेबी कैंडल है। लेकिन क्या बेबी कैंडल छोटा नहीं, बेबी कैंडल का साइज बहुत बिग है, तो ये इनसाइड बार पैटर्न हमारा नहीं है, इसके बेसिस पे हम कोई ट्रेडिंग डिसीजंस नहीं लेंगे। तो कई बार इस तरह का आपके लिए ट्रैप बिछाया जाएगा इस पैटर्न के बेसिस पे, जहां पे बेबी कैंडल का साइज बिग हो जाएगा, तो वहां पे आपको ट्रेड नहीं लेना। जैसे ट्रेड करेंगे यहाँ पे आप ट्रैप में फंस सकते हैं, लॉस भी हो सकता है। कई बार यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि प्रीवियसली टाइम हमें बिग प्रॉफिट देखने को मिला, लेकिन उस लालच में नहीं फंसना है। ये हमारा सेटअप है ही नहीं, ये बेबी कैंडल का फॉर्मेशन किया ही नहीं है, तो इसके बेसिस पे ट्रेड करना बनता भी नहीं है। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारा क्या बना, परफेक्ट इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन किया, स्ट्रॉन्ग आपका मदर कैंडल है, एम से डिनोट कर देते हैं, और ये आपका काफी स्मॉल ग्रीन में बेबी कैंडल का फॉर्मेशन किया, जिसको हम बी से डिनोट कर देते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना, बेबी कैंडल के हाई को मार्क करना, लो को मार्क करना। ये मेरा एसएल काम करेगा, प्राइस अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दिया तो ये मेरा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट। अगर लो साइड की तरफ ब्रेकआउट देता तो ये मेरा एसएल हो जाता और ये मेरा बन जाता एंट्री पॉइंट। तो दोनों आपका एंट्री और एसएल में कन्वर्ट हो सकता है, बशर्ते जिस भी तरफ ब्रेकआउट देखने को मिले। उसके बाद देख सकते हैं फर्स्ट टारगेट प्राइस हमारा इसी लेवल करीब होगा, यानी होगा 16,400 के करीब। और यहाँ पे हम जो बाई साइड की तरफ एंट्री ले रहे हैं, लगभग ले रहे हैं 14,500 के करीब, यानी ऑल द वे यहाँ से हमें 2000 पॉइंट के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। और 2000 का प्रॉफिट का मतलब है कि यहाँ पे मुझे लगभग 15% के करीब प्रॉफिट मिला है। तो देख सकते हैं कितना जबरदस्त प्रॉफिट हम यहाँ से डिराइव कर रहे हैं और कितने देर में डिराइव कर रहे हैं। देख सकते हैं one two three four five six seven, seven trading session में मुझे लगभग 15% का प्रॉफिट मिल गया, जो कि सफिशियंट प्रॉफिट है। और इस स्ट्रेटजी को फॉलो करते हुए इतने बिग प्रॉफिट भी आपको मिल सकते हैं, नहीं तो चाहो तो आप उससे पहले भी निकल सकते हो जब प्राइस आपका यहाँ पे आया है। बाकी आप चाहो तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हो, कर नहीं सकते यहाँ पे करना ही है।
जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है इस सिचुएशन के लिए बहुत जरूरी है। आप अपने प्रॉफिट को सिक्योर करें। जैसे ही मार्केट दो परसेंट आपके फेवर में आ जाए उसके बाद अगर ड्रेस्टिकली गिरा भी है तो आपको लॉस नहीं होना चाहिए। दो परसेंट मूव के बाद आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ प्रॉफिट जरूर मिलना चाहिए, प्रॉफिट आपको सिक्योर करना है। फिर जिस भी लेवल पे आपने बाई किया है उससे स्लाइटली ऊपर या फिर वहीं पे आपको अपना एसएल ले आना अगर दो परसेंट मार्केट आपके फेवर में मूव कर लिया है तो। तो इस तरीके से आप यहाँ पे कौन इनसाइड बार पैटर्न है और कौन नहीं है वो भी आपको आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ पे हम एक और चार्ट पे आ गए टीसीएस के डेली चार्ट पे। अब यहाँ पे जो हम STOCKS पिक कर रहे हैं वो देख सकते हैं, हम निफ्टी फिफ्टी वाला STOCKS पिक कर रहे हैं, यानी यहाँ पे आपको वैसा STOCKS पिक करना होगा जिस पे आप भरोसा कर सकते हो, निफ्टी फिफ्टी या फिर निफ्टी हंड्रेड वाला। इसलिए मैंने बोला स्टॉक सिलेक्शन बहुत जरूरी है, निफ्टी हंड्रेड से बाहर नहीं जाना, नहीं तो वहाँ पे आपके प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी कम हो जाएंगे। अब यहाँ पे मैंने कोई मार्क नहीं किया, अब आपको खुद से आइडेंटिफाई करना है। क्या आइडेंटिफाई करना है? इनसाइड बार पैटर्न, जिसके बेसिस पे हम ट्रेड ले सकते हैं। तो हम निफ्टी फिफ्टी को ऐसे ही कोई रैंडम STOCKS पिक करेंगे, आपको थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा, चार्ट देखना पड़ेगा, और जितना चार्ट आप देखोगे उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस आपको आएगा और वही एक्सपीरियंस लाइव मार्केट में काम करेगा। अब यहाँ पे देखिए मल्टीपल क्या बना, इनसाइड बार पैटर्न बना है। यहाँ पे लगभग आपको तीन चार इनसाइड बार पैटर्न देखने को मिल रहा है। मैंने नेक आई से आइडेंटिफाई कर लिया, मैं एक एक करके आपको बताता हूँ। पहला देखिए यहाँ पे मुझे देखने को मिला, और भी आप फाइंड कर सकते हैं, इससे पीछे भी फॉर्मेशन हुआ है, अगर हुआ है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। पहला ये हुआ, उसके बाद दूसरा आपका यहाँ पे हुआ है, तीसरा आपका यहाँ पे हुआ है, चौथा यहाँ पे हुआ है। यानी यहाँ पे back to back one two three inside bar pattern का फॉर्मेशन हुआ है। इसका क्या मतलब है वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले हम एक एक करके सब पे ऊपर बात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये आपका मदर कैंडल है, काफी बिग, बेबी कैंडल स्मॉल है, ये आपका परफेक्ट है इनसाइड बार पैटर्न। क्या करेंगे, बेबी कैंडल के लो और हाई को मार्क करेंगे। अब देखिए ब्रेकआउट नीचे साइड की तरफ दिया, ये एसएल के रूप में काम करेगा, ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट और सेल साइड की तरफ। टारगेट प्राइस क्या होगा, ये हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा, देख सकते हैं यहाँ पे प्रीवियस स्विंग लो है, तो ये मेरा फर्स्ट टारगेट प्राइस हो जाएगा। यहाँ पे हमने जो सेल साइड की तरफ एंट्री लिया है, लगभग आपका एंट्री लिया है 3500 करीब ही, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, और हमारा टारगेट प्राइस है 3400 करीब। तो यहाँ पे मुझे लगभग तीन से चार परसेंट का प्रॉफिट आसानी से मिल जाएगा अगर हम काफ़ी सेफ और सिक्योर जाते हैं तो। और यहाँ पे देख सकते हैं रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हमेशा आपके फेवर में ही होगा, आपको बस छोटा सा स्टॉप लॉस रखना है और स्टॉप लॉस के हिट होने के चांसेस कम हैं। अगर कभी हिट भी हुआ तो छोटा सा नुकसान हुआ। अगर यहाँ पे आपका एक ट्रेड प्रॉफिट में रहा और दूसरा ट्रेड आपका नुकसान में रहा तो ओवरऑल आप क्या रहेंगे, यहाँ पे 10 से 20% का फिर भी आप ओवरऑल प्रॉफिट में ही रहेंगे। यानी अगर आपका प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी 50% है फिर भी आप यहाँ पे 10 से 20% का प्रॉफिट डिराइव कर रहे हैं, इससे बेहतरीन TRADING STRATEGY आपके लिए नहीं हो सकता है। छोटा सा स्टॉप लॉस वाला TRADING STRATEGY भी आप इसको बोल सकते हैं। अब दूसरा हमारा क्या है, इनसाइड बार पैटर्न ये है।
देख सकते हैं काफी बिग मदर कैंडल है, छोटा सा क्या है हमारा बेबी कैंडल है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसके लो को मार्क करेंगे, इसके हाई को मार्क करेंगे। अब देखिए प्राइस इसके हाई को भी ब्रेक करके ऊपर निकला, लो को भी ब्रेक करके नीचे आया। यानी यहाँ पे अगर आप किसी भी तरफ ट्रेड लेते हैं तो आपका क्या होगा, एसएल यहाँ पे आपका डेफिनेटली हिट हो जाएगा। तो यहाँ पे 100% एक्यूरेसी नहीं है, मैं आपको यही दिखाने के लिए ये चीज़ लाया हूँ कि यहाँ पे एसएल भी हिट होगा कई बार, यानी इसका एक्यूरेसी आप यहाँ पे 70% करीब रख सकते हैं। यानी अगर आप 10 ट्रेड लेते हैं तो उसमें से 7 में प्रॉफिट होगा, लेकिन यहाँ पे 3 ट्रेड आपको लॉस भी देगा, ये लॉस भी आपको सहन करना पड़ेगा। लेकिन मैंने आपको बताया था कि अगर आप 3 ट्रेड प्रॉफिट में रहते हैं और 3 ट्रेड आपका लॉस में भी जाता है, फिर भी आपका प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी यहाँ पे 20% के करीब रहेगा। इसलिए ये ज़बरदस्त स्ट्रेटजी है और यहाँ पे इसलिए ज़्यादा डरने वाली कोई बात नहीं है। देखिए एसएल जो मे-, मेरा हिट हुआ, काफ़ी छोटा सा ये एसएल है और ये एसएल है, जो अपर और लोअर पॉइंट है वही मेरा दोनों में से कोई एक एसएल के रूप में काम करेगा। तो जिस भी तरफ पहले ब्रेकआउट दिया होगा एसएल हिट होगा, छोटा सा एसएल हिट होगा। लेकिन अगर मेरा टारगेट प्राइस हिट होता तो अपसाइड की तरफ फर्स्ट टारगेट प्राइस ये होता और डाउन साइड की तरफ जो भी हमारा टारगेट प्राइस होता वो लगभग 2-3% नीचे ही होता। तो मेरा जो एसएल है सिर्फ 1% का है, जबकि टारगेट मेरा 2-3% का है। तो यहाँ पे एक एसएल हिट हुआ। उसके बाद बैक टू बैक फिर से बनाया। अब यहाँ पे एक चीज देखिए, बेबी कैंडल का साइज थोड़ा सा बिग है, लेकिन साथ ही साथ मदर कैंडल का साइज और ज्यादा बिग हो गया है। मतलब अगर हम मदर कैंडल को देखें उसके लिहाज से अगर हम बेबी कैंडल को देखें तो साइज बहुत छोटा है। तो ये आपका क्या बन जाएगा, ये आपका परफेक्ट इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। वहीं अगर आपका इस रेड कैंडल का जो बॉडी साइज रहता सिर्फ इतना ही रहता तो फिर ये इनसाइड बार पैटर्न नहीं होता। तो कभी-कभी जब मदर कैंडल का साइज बिग हो तो उस टाइम पे बेबी कैंडल का साइज भी अगर बिग बन रहा तो ज़्यादा कोई डरने वाली बात नहीं, वो आपका परफेक्ट पैटर्न होगा। और ये सब कब आएगा, ये सब जब आप एक्सपीरियंस करेंगे, मल्टीपल पैटर्न को देखेंगे, लाइव मार्केट में देखेंगे, तब आपको ये सारा एक्सपीरियंस आएगा। और ये सारा एक्सपीरियंस अगर आप खुद से करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतरीन आपके लिए होगा। और यहाँ पे भी इसके हाई और लो को मार्क करेंगे, दोनों में से कोई एक एसएल के रूप में काम करेगा और कोई एक एंट्री भी मेरा बना के देगा। अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दिया तो ये एसएल हो गया और ये मेरा बन गया एसएल से कन्वर्ट होकर एंट्री पॉइंट। और यहाँ पे फर्स्ट टारगेट प्राइस क्या होगा हमारा, ये लेवल फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा जिसको आसानी से इसने हिट किया है। तो यहाँ पे हमने जो एंट्री लिया लगभग 3250 करीब लिया और हमारा टारगेट प्राइस है 3450, यानी 200 पॉइंट। और 200 पॉइंट का मतलब है कि यहाँ पे मुझे लगभग 5 टू 6 परसेंट का प्रॉफिट आसानी से मिल गया। तो देख सकते हैं 5 से 6 परसेंट का प्रॉफिट आसानी से मुझे यहाँ पे मिल गया। उसके बाद यहाँ पे भी आपका क्या फॉर्म किया है, इनसाइड बार पैटर्न का ही फॉर्मेशन किया है। तो यहाँ पे भी अगर हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करते तो हमारा टारगेट प्राइस क्या बनता, यही हमारा टारगेट प्राइस फर्स्ट बनता, उसके बाद दूसरा टारगेट प्राइस ये बनता, तीसरा टारगेट प्राइस ये बनता। फर्स्ट टारगेट प्राइस को इसने आसानी से हिट कर दिया। तो इस तरीके से आप इनसाइड बार पैटर्न को फॉलो करते हुए ऑप्शंस में स्टॉक्स का पिक कर सकते हैं। और यहाँ पे जो भी आपको ट्रेड लेना, जैसे हमने एंट्री कहाँ पे लिया था बाई साइड की तरफ, थर्टी टू फिफ्टी, तो यहाँ पे आपको थर्टी टू हंड्रेड के कॉल ऑप्शंस को बाइंग करना प्रेफर करना, या नहीं तो आप थर्टी टू फिफ्टी अगर स्ट्राइक प्राइस अवेलेबल है तो वो भी ले सकते हैं। इससे ऊपर नहीं जाना, नहीं तो आप थर्टी वन फिफ्टी ये वाला भी कॉल ऑप्शंस बाई कर सकते हैं। तो आप इन द मनी जाने का कोशिश कीजिए, अगर फंड नहीं है तो फिर एट द मनी पे जाइए, ओटीएम पे जाने का कोई मतलब नहीं है। तो उम्मीद करते हैं जो हमारा ये स्ट्रेटजी था कि कैसे आप OPTIONS TRADING के लिए स्टॉक का सिलेक्शन करेंगे वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।